Hello everyone, coordination compound के जो हम लोगों के प्रीवियस लेक्चर्स थे उसमें हम लोगों ने इनका नॉमेनक्लेचर, वर्नर्स थ्योरी, EAN और इनकी फॉर्मूला कैसे राइट डाउन करेंगे हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, ये सब स्टडी कर लिया था। आज जो हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है आइसोमेरिज्म या समावयवता। आप सभी जानते हैं कि आइसोमेरिज्म को जनरली हम टू क्लास में डिवाइड करके पढ़ते हैं, Structural Isomerism और स्टीरियो आइसोमेरिज्म। तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में भी हम इनको इसी तरह डिवाइड करके पढ़ने वाले हैं। और उसमें जो आज हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो सबसे पहले Structural Isomerism. तो आइसोमर्स क्या होते हैं ये आप सभी अच्छे से फैमिलियर इस चीज़ से, इलेवेंथ से ही आप पढ़ते आते हैं कि वो कंपाउंड जिनमें क्या हो, जिनका अणुसूत्र और अणुभार क्या हो, समान हो, बट उनके भौतिक या रासायनिक गुण क्या हो, भिन्न भिन्न हो, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, समावयवी, आइसोमर्स। और इस फिनोमिना को क्या कहा जाता है, आइसोमेरिज्म। और जब हम आइसोमर्स की बात करते हैं या आइसोमेरिज्म की बात करते हैं तो हम उसे जनरली टू क्लास में डिवाइड करते हैं, Structural Isomerism और स्टीरियो आइसोमेरिज्म। तो उनको वन बाय वन हम यहाँ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं Structural Isomerism. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है आपको कि यहाँ पे क्या होगा, जो आपके आइसोमर्स हैं उनकी क्या होगी, संरचना या स्ट्रक्चर जो है वो क्या होगी, एक दूसरे से डिफरेंट होगी, और उसी के आधार पर उन समावयियों के गुण भी एक दूसरे से भिन्न भिन्न होंगे। अब समा Structural Isomerism का आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे जो हमें आइसोमेरिज्म डिस्कस करनी है वो किसके लिए करनी है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के लिए। तो पहले आपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ी होगी, वो डिफरेंट है, वो आइसोमेरिज्म हमें यहाँ नहीं पढ़नी है। हमें किसकी पढ़नी है यहाँ पे, उपसहसंयोजक यौगिकों की पढ़नी है। तो उनको किस तरह से डिवाइड किया जाता है और वो क्या किस तरह से एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, वो सब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जब Structural Isomerism की बात कर रहे हैं हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, तो सबसे पहली है आयनन समावयवता।
तो जो समावयवता है यहाँ पे जितनी भी हम पढ़ेंगे, काफ़ी इन्फॉर्मेशन हमें उनकी नेम से ही मिल जाती है कि उनका नाम से ही हम बता सकते हैं कि उसमें क्या होगा। तो यहाँ पे क्या है, आयोनाइजेशन मीन्स क्या होंगे, जो आपके समावयवी मिलेंगे यहाँ पे, उनसे क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट आयंस आपको मिलेंगे। अब ऐसा क्यों होता है कि इनमें जो समावयवी होते हैं, जो कि क्या दिखाते हैं, आयनन समावयवता दर्शाते हैं, उनमें क्या होगा कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का जो कोऑर्डिनेशन एंटाइटी है, जिसको कि हम किसमें लिखते हैं, बड़े ब्रैकेट में लिखते हैं, तो उसके अंदर वाले पार्ट मतलब ब्रैकेट के अंदर कोऑर्डिनेशन एंटाइटी और बाहर जो हम सामान्य आयन लिखते हैं, उनके मध्य क्या होता है, इंटरचेंज हो सकता है। क्योंकि आपने पहले पढ़ा था जब आपने लिगेंड की स्टडी की थी कि जो मोस्टली जो आपके एनायन होते हैं वो एज ए लिगेंड भी यहाँ पे काम कर सकते हैं और एज ए सिंपल आयन भी यहाँ पे यूज में आ सकते हैं। तो जब वो लिगेंड, जब वो आज सॉरी जो भी आपका एनायन होगा वो एज ए लिगेंड वर्क कर रहा होगा तो वो किसके अंदर लिखा जाएगा, कोऑर्डिनेशन एंटाइटी के अंदर। और आपने पढ़ा था कि जब कोऑर्डिनेशन एंटाइटी की हम बात करते हैं तो वो पूरा एक ही आयन के रूप में हम उसको कंसिडर करते हैं। कोऑर्डिनेशन एंटाइटी का आगे आयोनाइजेशन नहीं होता। और अगर वो जो आपका एनायन है वो क्या होगा, कोऑर्डिनेशन एंटाइटी के बाहर होगा तो वह एज ए आयन सॉल्यूशन में सेपरेट हो जाएगा। तो इसी के बेस पे जब लिगेंड्स डिफरेंट डिफरेंट वर्क कर रहे होंगे, वहाँ पे आयन जो आपका एनायन है वो एक बार लिगेंड का कार्य कर रहा हो और एक बार सिंपल एनायन का कार्य कर रहा हो, तो वहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट आयंस सॉल्यूशन में मिलते हैं। जैसे कि आप यहाँ एग्जांपल में देख सकते हैं कि कोबाल्ट का जो कंपाउंड है इसमें एक बार तो ब्रोमाइड किसका काम कर रहा है, लिगेंड का काम कर रहा है, क्योंकि ये कोऑर्डिनेशन एंटाइटी के अंदर लिखा गया है। लेकिन दूसरे समावयवी में ब्रोमाइड किसका कार्य कर रहा है, सिंपल एनायन का काम कर रहा है, क्योंकि वो आपके कोऑर्डिनेशन एंटाइटी के बाहर लिखा गया है। तो इस तरह से जब आप इस दोनों कंपाउंड का सॉल्यूशन बनाएंगे तो आपको क्या होगा, उसमें दोनों आयन डिफरेंट प्राप्त होंगे, एक बार सल्फेट मिलेगा और एक बार ब्रोमाइड मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। जब आप इसका आयनन कराएंगे तो एक बार क्या मिल रहा है आपको, सल्फेट और एक बार ब्रोमाइड। सॉरी, यहाँ पे ब्रोमाइड पे माइनस चार्ज आएगा। तो इस तरह से आपको समावयवियों के विलयन में डिफरेंट डिफरेंट आयन मिलते हैं। इसका एक एग्जाम्पल और यहाँ पे आप देख सकते हैं, प्लेटिनम का जो कंपाउंड है उसमें एक बार ब्रोमाइड आयन आपको मिलेगा और एक बार क्लोराइड। जो आयन बाहर लिखा है कोऑर्डिनेशन एंटाइटी के, वो एज ए आयन आपको सॉल्यूशन में मिल सकता है, लेकिन जो अंदर लिखा है वो क्या होगा, अब आयन नहीं रहा, वो क्या रह गया, अब लिगेंड हो गया। और लिगेंड को आप सेपरेट कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से एंटाइटी से नहीं कर सकते। तो इस तरह से आपकी ये आयनन समावयवता होती है। जो सेकंड है वो है हाइड्रेट आइसोमेरिज्म। हाइड्रेट आइसोमेरिज्म जो है वो भी एक तरह की आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म ही है, बट यहाँ पे क्या है कि जो आप लिगैंड का एक्सचेंज कर रहे हैं वो क्या है, आपने एक लिगैंड फिक्स कर दिया और वो लिगैंड क्या होता है, एच टू ओ। कि एक लिगैंड जो भी आप कर रहे हैं उसमें कम से कम एक लिगैंड क्या होना चाहिए, एच टू ओ होना चाहिए। तो यहाँ पे जैसे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे क्या है, सभी एच टू ओ किसकी तरह कार्य कर रहे हैं, लिगैंड की तरह कार्य कर रहे हैं। लेकिन सेकंड वाला जो इसका आइसोमर है उसमें एक लिगैंड का आपस में क्या हो गया, इंटरचेंज हो गया, क्लोराइड आयन क्या बन गया यहाँ पे, अब लिगैंड बन गया और एच टू अब बाहर चला गया, तो अब वो कोऑर्डिनेशन एंटाइटी का पार्ट नहीं रहा। तो इस तरह से इस तरह की आइसोमेरिज्म को आप क्या बोलेंगे, जबकि आपको different different H two O molecule मिलते हैं एक ही को फॉर्मूले वाले कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के, तो उसे आप क्या कहते हैं, हाइड्रेट आइसोमेरिज्म। नेक्स्ट जो है आइसोमेरिज्म वो है बहुलकीकरण समावयवता या पोलीराइजेशन, पॉलीमराइजेशन आइसोमेरिज्म। अब यहाँ पे जैसे अभी हमने डिस्कस किया था कि नेम से हमें काफ़ी कुछ पता चलता है, बट ये आइसोमेरिज्म इसके नेम से जो भी इंफॉर्मेशन देती है वो यहाँ पे काफ़ी हद तक सही नहीं है, क्योंकि फर्स्ट चीज़ तो ये कि एक ट्रू आइसोमेरिज्म ही नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि आइसोमर्स क्या होते हैं, जिनके की क्या हो, अणुसूत्र और अणुभार क्या हो, समान हो। बट इसमें आप देखेंगे इसके एग्जाम्पल्स में कि इसके जो आइसोमर्स होंगे उनके अणुसूत्र और अणुभार आपस में समान नहीं होते, बल्कि यहाँ पे जो दो आइसोमर्स होंगे उनके अणुभार उनके मूलानुपाती सूत्र से के सरल गुणक होते हैं, आप एक बार ये कह सकते हैं, बट वो सेम नहीं होते। दूसरा चीज़ कि यहाँ पे आप क्या लिख रहे हैं, बहुलकीकरण, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो रियल मीनिंग में पॉलीमराइजेशन भी नहीं होता है, क्योंकि पॉलीमराइजेशन में आप क्या पढ़ते हैं कि सेम यूनिट का रिपीटेशन होना चाहिए, यूनिट क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, सेम यूनिट का रिपीटेशन नहीं होता है। जैसे कि आप यहाँ पे एक बार एग्जाम्पल में देखिए कि ये एग्जाम्पल आपको दो दिख रहे हैं, दो आइसोमर्स के। तो पहली बात तो आप देखिए यहाँ पे अणुभारी समान नहीं है, क्योंकि अणुसूत्री समान नहीं है। यहाँ पे एक प्लेटिनम है, दो क्लोराइड है, टू अमोनिया के मॉलिक्यूल्स हैं, बट यहाँ पे क्या इनके नंबर जस्ट डबल हो गए, टू प्लेटिनम हैं, फोर आपके अमोनिया है, फोर क्लोराइड है। तो पहली बात तो ना अणुसूत्र समान है ना ही अणुभार समान। तो ये एक एक तरह से ट्रू आइसोमर्स नहीं है, बट फिर भी इनको एक कैटेगरी में रखा गया है, तो हमें उसको स्टडी यहाँ पे करना है। दूसरा यहाँ पे एग्जैक्ट पॉलीमराइजेशन भी नहीं हो रहा, आपको देख के ही पता चल रहा होगा फॉर्मूला कि सेम यूनिट रिपीट नहीं हो रही। तो ये होती है पॉलीमराइजेशन आइसोमेरिज्म। नेक्स्ट जो आइसोमेरिज्म है वो है लिंकेज आइसोमेरिज्म या बंधन समावेश। ये उन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में मिलती है जिनमें कि कौन प्रेजेंट हो, एम्बीडेंटेड लिगेंड, उभयदंतुक लिगेंड हो। और एम्बीडेंटेड लिगेंड आप पढ़ चुके हैं कौन से लिगेंड होते हैं, जिनमें कि एक से ज़्यादा दाता परमाणु उपस्थित हो और वो दाता परमाणु में से केवल एक ही परमाणु एक समय पर केंद्रीय धातु परमाणु से बंध बना सके। तो ऐसी कंडीशन में आप खुद ही देखिए कि एक ही लिगेंड से दो तरह से बॉन्ड बनाने की पॉसिबिलिटी वहाँ पे होगी और इस तरह की आइसोमेरिज्म को हम बोलते हैं लिंकेज आइसोमेरिज्म। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल में कि जो एम्बीडेंटेड लिगेंड है नाइट्रो, वो एक बार यहाँ पे किससे बॉन्ड बना रहे हैं, नाइट्रोजन एटम से, और दूसरी बार किससे बॉन्ड बना रहा है, ऑक्सीजन एटम से। तो इस तरह से ये टू टाइप्स के आइसोमर्स हो सकते हैं लिंकेज आइसोमेरिज्म। नेक्स्ट जो आइसोमेरिज्म है वो होती है कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म या उपसहसंयोजन समावयवता। ये उन कंपाउंड्स में मिलती है जिनमें कि कैटायन और एनायन दोनों ही क्या हो, कोऑर्डिनेट आयंस हो, जो आपके होते हैं संकुल आयन हो। ऐसी जब कंडीशन होगी तो इनमें क्या होता है कि जो कोऑर्डिनेट एंटाइटी है दोनों ही आयंस की, चाहे वो कैटायन हो चाहे एनायन, उनकी कोऑर्डिनेट एंटाइटीज के में जो लिगेंड्स हैं उनका आपस में इंटरचेंज होता है। मीन्स कैटायन वाली एंटाइटी से लिगेंड एनायन वाली में जा सकता है और एनायन वाली से कैटायन वाली। इस तरह के इंटरचेंज के कारण जो आपको आइसोमर्स मिलते हैं उनको हम बोलते हैं कोऑर्डिनेट आइसोमर्स। जैसे कि आपको यहाँ एग्जांपल दिख रहा होगा कि यहाँ पे क्या है, कैटायन भी क्या है, कोऑर्डिनेट आयन है और एनायन भी संकुल आयन। तो दोनों ही संकुल आयन है, दोनों में ही लिगेंड प्रेजेंट है, तो इन दोनों का लिगेंड का आपस में इंटरचेंज पॉसिबल है। तो यहाँ पे आपको दो आइसोमर्स दिख रहे होंगे, इन दोनों में आपको दिख रहा होगा कि लिगेंड का इंटरचेंज हो रहा है। अब एक बार के लिए यहाँ पे इसमें सब स्टूडेंट्स को एक कन्फ्यूजन होता है कि आप देखिए, एक बार तो ऐसा लगता है कि लिगेंड का नहीं, किसका इंटरचेंज हुआ है, सेंट्रल एटम का ही हुआ है, क्योंकि यहाँ पे पहले अमोनिया था, अब भी अमोनिया है, यहाँ पे आ कौन गया, क्रोमियम आ गया, वहाँ पे साइनाइड था, बाद वाले में एनायन, यहाँ भी साइनाइड है, बट सेंट्रल मैटर एटम कौन हो गया, कोबाल्ट हो गया।
बट यहाँ पे रियल में सेंट्रल मेटल एटम का एक्सचेंज नहीं हो रहा, बल्कि किसका हो रहा है? लिगैंड का ही एक्सचेंज होता है। बट जब लिगैंड का एक्सचेंज होगा तो क्या होगा? लिगैंड का एक्सचेंज होने से सेंट्रल मेटल एटम पर क्या होंगे? चार्ज भी चेंज होगा। कि जब आपने पॉजिटिव वाला यहाँ पे भेज दिया, जैसे कि यहाँ पे आपने देखिए क्रोमियम के साथ क्या था, नेगेटिवली चार्ज था, तो इस पर क्या आया, माइनस थ्री चार्ज आया था, ठीक है। लेकिन अगर आपने इसके लिगैंड्स को पूरों को इंटरचेंज कर दिया और यहाँ पे क्या दे दिया, न्यूट्रल जो आपका लिगैंड है वो दे दिया, तो अब यहाँ पे चार्ज क्या रहेगा इसके ऊपर, प्लस थ्री आ जाएगा। तो लिगैंड का इंटरचेंज हुआ है, लेकिन साथ में लिगैंड का इंटरचेंज होने से क्या हुआ, चार्ज भी चेंज हो गया। और आप सभी जानते हैं कि हम कोई भी फॉर्मूला लिखते हैं तो उसमें हम पहले क्या लिखते हैं, कैटायन और बाद में एनायन। इसी तरह कोबाल्ट में पहले प्लस थ्री चार्ज था, लेकिन अब यहाँ पे माइनस वाले आ गए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे चार्ज माइनस थ्री हो जाएगा। तो लिखने का क्रम इसका, इसके चार्ज के कारण चेंज होता है, बल होता है, और यहाँ पे इंटरचेंज किसका होता है, लिगैंड्स का होता है, ना कि सेंट्रल मेटल एटम। तो एक ये पॉइंट यहाँ पे इम्पोर्टेंट है जो आपको उपसहसंयोजन समावयवता में ध्यान रखना। तो ये वही है जो आपको अभी एक्सप्लेन किया। नेक्स्ट जो है आइसोमेरिज्म वो है कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमेरिज्म, उपसहसंयोजन स्थिति समावयवता। अब ये समावयवता वो कंपाउंड दिखाते हैं जो कि कैसे हो, बहुनाभिकीय हों, मल्टी न्यूक्लियर हो, मीन्स जिनमें एक से ज़्यादा सेंट्रल मेटल एटम प्रेजेंट हो, या जो ब्रिज लिगैंड वाले कंपाउंड होते हैं वो इस तरह की समावयवता दर्शाते हैं। और इसमें होता क्या है कि जो आपके दोनों ब्रिज लिगैंड्स हैं, सॉरी ब्रिज लिगैंड नहीं, दोनों साइड के जो लिगैंड्स हैं आपके ब्रिज कंपाउंड के, उनके लिगैंड आपस में इंटरचेंज हो सकते हैं। ब्रिज लिगैंड्स का इंटरचेंज नहीं होता है, जो साइड वाले आपके हैं लिगैंड्स उनका इंटरचेंज यहाँ पे पॉसिबल है। लेफ्ट साइड वाले राइट साइड जा सकते हैं, राइट वाले लेफ्ट साइड आ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे दो क्लोराइड और दो अमोनिया मॉलिक्यूल है, सेम सिचुएशन यहाँ पे है, बट इसका जो आइसोमर्स है जो आपको नीचे दिख रहा होगा दूसरा कंपाउंड, उसमें क्या हुए, अमोनिया मॉलिक्यूल्स एक साइड चले गए, यहाँ पे क्या है चार अमोनिया है और क्लोराइड दूसरी साइड। तो यहाँ पे क्या हुआ, लिगैंड्स का साइड वाले जो लिगैंड है ब्रिज कंपाउंड में उनका आपस में इंटरचेंज होता है, उनकी पोजीशन चेंज हो रही है। तो इस तरह की समावयवता को हम क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमेरिज्म।
नेक्स्ट जो लास्ट आपकी आइसोमेरिज्म है वो है लिगैंड आइसोमेरिज्म, जिसमें कि क्या होगा कि जो आपका कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में लिगैंड प्रेजेंट है उनमें से कोई भी एक लिगैंड खुद ही क्या होता है, आपस में एक दूसरे के समावयवी हो सकते हैं, उसके भिन्न भिन्न समावयवी संभव होते हैं। तो अगर लिगैंड खुद ही समावयवता दर्शा रहा है, कोई भी एक लिगैंड, तो उस तरह की समावयवता को अगर उसके कारण कोई समावयवी बन रहे हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, लिगैंड समावयवी कहते हैं। जैसे कि आपको एग्जाम्पल दिख रहा होगा, जो आपका डाई अमीनो प्रोपेन लिगैंड होता है उसमें क्या है, दो अमीनो ग्रुप हैं, तो वहाँ पे क्या पॉसिबिलिटी है, दो पॉसिबिलिटी निकल के आती है कि एक बार तो क्या हो वन टू डाई अमीनो प्रोपेन हो और वही उसकी स्थिति चेंज हो जाए तो क्या हो जाएगा, one three di amino propane हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, अमीनो ग्रुप्स की पोजीशंस चेंज हो रही हैं, वन टू और वन थ्री, और ये किसके कारण हो रही है समावयवता, लिगैंड के खुद के कारण हो रही है। तो ऐसी कंडीशन में जो समावयवी बनेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं, उनको हम बोलेंगे लिगैंड समावयवी। तो इस तरह जो आपकी Structural Isomerism है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की, वो हमारी यहाँ पे कंप्लीट होती है। जो नेक्स्ट हमारा लेक्चर है उसमें हम स्टीरियो आइसोमेरिज्म को डिस्कस करेंगे।